बहुत दिन पहले की बात है, एक गांव में एक किसान अपने पत्नी के साथ रहता था। वह बहुत ही लालची था। अपने लालच के कारण अक्सर वह लोगों को धोखा देकर अपने खेतों में काम करवाता था और जब पैसे की बारी आता था तो कोई न कोई बहाना बनाकर पैसे काट लेता था।
अगर आप भी चाहते हैं इस टाइप का कार्टून बनाना तो आप मेरे यूडमी पे जो है चार कोर्स अपलोड किया हूँ, उसको आप इनरोल कर सकते हैं, जिसमें कि आप देख सकते हैं Animate CC का है। Animate CC में जो है विजुअल इफेक्ट कैसे क्रिएट करते हैं, उसके बाद देखते हैं तो Cartoon Animator 4 का है। उसके बाद जो है इलस्ट्रेटर है, जिसमें कि आप कोई भी बैकग्राउंड या कार्टून को क्रिएट कर सकते हैं। और इस चारों का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहाँ पे कि Coupon Code भी दिया हुआ है, उसको आप अप्लाई कर सकते हैं।
इस तरह धीरे धीरे गांव के सभी लोगों से दुश्मनी हो गया और गांव के सभी लोगों ने उससे खेत में काम करना बंद कर दिया। गांव के लोगों के द्वारा खेत में काम नहीं करने के कारण किसान अपने पत्नी से काम करवाने लगा। किसान की पत्नी भी बहुत चालाक थी। किसान और उसकी पत्नी दोनों ने सोचा, अच्छा है, अब हमें खेत से जो भी फायदा होगा सभी के सभी घर में ही रहेंगे, हमें किसी को देना भी नहीं पड़ेगा। इस तरह किसान और उसकी पत्नी मिलकर खेत में काम करने लगा। कुछ दिनों तक सब कुछ ठीक ठीक चल रहा था, लेकिन कुछ दिनों के बाद किसान और उसकी पत्नी खेत में काम करने की वजह से बहुत थक जाता था, जिससे घर की कामों को कर पाना बहुत ही मुश्किल होने लगा। दोनों हर रोज खेत में जाता और काम करता, लेकिन काम के दोहरे बोझ के कारण उसका काम प्रभावित होने लगा। गांव के सभी लोगों ने उसके साथ काम करना मना कर दिया था। धीरे धीरे किसान और उसकी पत्नी के लिए काम करना बहुत मुश्किल हो गया था। एक दिन किसान की पत्नी ने किसान से बोली, क्यों न हम लोग खेत में काम करने के लिए पास के जंगल में जाकर किसी जानवर को ले आए, उसे हम थोड़ा बहुत खाना खिलाएंगे और मनमर्जी काम करवाएंगे। अगले दिन किसान जंगल की ओर चल दिया। कुछ दूर जंगल में चलने के बाद किसान एक पेड़ के नीचे बैठ गया। कुछ देर वहां बैठने के बाद किसान जैसे ही वहां से जाने लगा, पेड़ के पीछे से आवाज आई, मैं तुम्हारे खेतों में काम करूंगा।
किसान ने पीछे मोड़ कर देखा, लेकिन वहां कोई नजर नहीं आया। किसान को लगा मैं रास्ते में यही सोचते हुए आ रहा हूँ, शायद मेरा भ्रम होगा, इस जंगल में कौन हो सकता है। किसान फिर जंगल की ओर चल दिया। पीछे से एक बार फिर से आवाज आई, तुम्हारे खेतों में मैं काम करूंगा, लेकिन बदले में मुझे सिर्फ भर पेट खाना देना पड़ेगा। यह सुनकर किसान पीछे मुड़ा तो देखा पेड़ के पीछे एक जीन खड़ा था। उसको देखकर किसान बहुत डर गया। अगले दिन किसान ने जीन के लिए अच्छे अच्छे खाना बनाया और अच्छे से खिलाया और खेत पर लेकर गया और खेत का सारा काम करवाया। जीन ने सभी काम खत्म किया। फिर घर आकर किसान से खाना मांगा। किसान ने फिर उसको बहुत अच्छा खाना खिलाया। इस तरह से कुछ दिन गुजर गया। किसान बहुत चालाक था। किसान सोचने लगा, जीन से ज्यादा से ज्यादा काम लेना पड़ेगा, जिससे जीन पूरा दिन व्यस्त रहेगा और व्यस्त के कारण खाना नहीं खा पाएगा। जीन को पूरा दिन व्यस्त रखने लगा। कुछ न कुछ काम देकर जिन को दिन भर व्यस्त रखता था। इस तरह से जीन को खाना नहीं मिल पाता था। धीरे धीरे जीन कमजोर होने लगा। एक दिन जीन किसान के सारे फसल को नष्ट कर दिया और फिर से जंगल की ओर चल दिया। जीन बहुत दुखी था, क्योंकि मेहनत के बाद भी उसे खाना नहीं मिला था। गांव के कुछ किसानों ने जीन को जंगल की ओर जाते देखा। किसान जीन से पूछने लगे। जीन ने उन्हें सारी बात बता दी। किसान जीन की मेहनत देख चुके थे। किसान ने जीन को खाना खिलाया। जीन किसान से बहुत खुश हुआ और किसान से पूछा, तुम बताओ तुम्हें क्या चाहिए, मैं सब कुछ कर सकता हूँ। जीन ने किसान का सारा काम कर दिया। इस तरह जीन गांव वालों का सारा काम कर देता था और गांव वालों जीन के लिए अच्छे अच्छे खाना खिलाता था, जिसके कारण जीन सबका चहेता बन गया। उधर लालची किसान की पूरी फसल बर्बाद हो गई, जिसके कारण उसके पास खाने के लिए भी कुछ नहीं बचा। उसने गांव वालों से मदद मांगने की कोशिश किया, मगर कोई उसकी मदद करने नहीं आया, क्योंकि उसने सभी गांव वाले के साथ धोखा किया था। इस तरह से किसान अपने किए पर पछताता रह गया।